Hello viewers, welcome to my channel Mathematics Salauddin and your teacher Salauddin. तो आइए स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो के अंदर स्टैटिक्स चैप्टर को हम ख़त्म करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और बहुत ही इजीली इस इसके अंदर प्रॉब्लम को सॉल्व किया गया है। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स, आपको इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपको सबसे पहले इस चैप्टर यानी स्टैटिक्स चैप्टर के अंदर दो फार्मूले आपको परफेक्ट आना चाहिए, यानी कि मोड और मीडियन। इसके अंदर दो फार्मूले होते हैं। आपके एनुअल एग्जाम यानी कि आपके आने वाली एग्जाम के अंदर इन दो फार्मूले के तहत आपको कोई एक क्वेश्चन आपको 100% एग्जाम के अंदर पूछा जाता है, या फिर मोड से लेकर आपको कोई क्वेश्चन पूछा जा सकता है, या फिर अगर मोड नहीं पूछेगा तो मीडियन फार्मूले को लेकर आपको यहाँ पर क्वेश्चन एग्जाम के अंदर पूछा जाता है। और दूसरा, आपको एक ओजियो यानी कि ओजियो ग्राफ बनाना होता है, तीन मार्क्स के लिए आपको यहाँ पर पूछा जा सकता है, यानी कि 100% आपके एनुअल एग्जाम के अंदर ओजियो का एक क्वेश्चन पूछा जाता है। यानी कि आपको सबसे पहले यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट आपको माइंडसेट करना होगा कि ये जो चैप्टर जो मैं आपको सामने जो वीडियो के जरिए मैं बता रहा हूँ कि बहुत ही इजी चैप्टर है। स्टैटिक्स चैप्टर के अंदर सबसे पहले आपको आपके एनुअल एग्जाम के अंदर सिक्स मार्क्स के लिए ये क्वेश्चन सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन इसके अंदर पूछे जाएंगे। सबसे पहले मोड और मीडियन, आप इन दोनों फार्मूले को अच्छी तरह परफेक्ट करना होगा। इन दो फार्मूले से आपको कोई एक फार्मूला एक मार्क्स के लिए हंड्रेड परसेंट आपको पूछा जाएगा। और दूसरा, दो मार्क्स के लिए या फिर मोड के फार्मूले के तहत आपको कोई एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगर आपके मोड के तहत अगर कोई फार्मूले के तहत आपको कोई मोड के तहत कोई क्वेश्चन अगर नहीं पूछा गया तो आपको मीडियन फार्मूले के तहत कोई एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। यानी कि मोड हो या फिर मीडियन हो, ये दोनों फार्मूले के तहत से आपको कोई एक क्वेश्चन पूछा जाता है। या फिर मोड को मोड को यूज करके आपको कोई एक क्वेश्चन सॉल्व करना होगा, या फिर मीडियन, यानी कि आपको क्वेश्चन के अंदर ये पर्टिकुलर बताया जाता है कि आपको मोड का फार्मूला लेकर हल करना है या फिर मीडियन का फार्मूला लेकर हल करना होगा। हम वीडियो के अंदर आगे देखते हैं कि यहाँ पर किस तरह यहाँ पर हम फार्मूले को फार्मूले को लेकर हम प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। और दूसरा इंपॉर्टेंट, ओजियो को आपको एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। यानी कि मैं आपके सामने बताया मोड और मीडियन दोनों फार्मूले में से एक फार्मूला आपको फिक्स पूछा जाएगा, और दूसरा या फिर मोड फार्मूले के तहत कोई एक क्वेश्चन पूछा जाएगा या फिर मीडियन के तहत कोई मीडियन फार्मूले के तहत कोई एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। यानी कि ये दोनों में से एक क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। और रहा सवाल तीसरा क्वेश्चन ओजियो, ओजियो तो आपको हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। ओजियो का ग्राफ किस तरह उतारना है और ओजियो को ग्राफ किस तरह बनाया जाता है मैं इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो चलिए स्टूडेंट, वक्त ज़्यादा ना लेते हुए मैं आप तमाम स्टूडेंट से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप वीडियो के आखिर तक जुड़े रहें ताकि आपको मुकम्मल चैप्टर समझ में आ जा सके, क्योंकि इस एक ही वीडियो के अंदर मुकम्मल एक मुकम्मल चैप्टर को ख़त्म किया गया है। और तमाम स्टूडेंट से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि जो भी स्टूडेंट अब तक इस हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, उन तमाम स्टूडेंट से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर एक वीडियो मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आइए स्टूडेंट्स, अब यहाँ पर हम प्रॉब्लम को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले प्रॉब्लम स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले आपको ये दो फार्मूले आपको कंपलसरी याद रहना होना चाहिए। सबसे पहले मीडियन का एक फार्मूला आपको कंपलसरी आना चाहिए और उसके बाद में मोड। जब तक आप इन फार्मूला को परफेक्ट नहीं करेंगे आपको क्वेश्चंस हल करने के लिए बहुत दुश्वारी होगी। और सबसे पहले यहाँ इंपॉर्टेंट चीज़, आपको ये फार्मूला एक मार्क्स के लिए पूछा जा सकता है, या फिर अगर ये फार्मूला मीडियन का अगर नहीं पूछता तो मोड का ये एक मार्क्स के लिए आपको पूछा जा सक-, जा सकता है। बहरहाल ये दो फार्मूलों में से एक फार्मूला आपको आपके एग्जाम्स के लिए हंड्रेड परसेंट रहेगा। आपको मीडियन का फार्मूला पूछा जा सकता है या फिर मोड का फार्मूला पूछा जा सकता है। तो चलिए स्टूडेंट, सबसे पहले हम ये प्रॉब्लम नंबर एक को देखते हैं। तो यहाँ पर प्रॉब्लम को देखिए, calculate the mode for the following frequency of distribution table. ये इस, अगर इस क्वेश्चंस को देखेंगे तो ये क्वेश्चंस जून दो हज़ार उन्नीस और अप्रैल दो हज़ार सत्रह के अंदर ये क्वेश्चंस पूछा गया है। आपको ये क्वेश्चंस के अंदर ही टेबल दिया जाता है, आप इसी टेबल के मुताबिक आप इस क्वेश्चंस को यहाँ पर हल करना होता है। बिल्कुल आसान सा है और बहुत इजी क्वेश्चन है और एग्जाम के अंदर इस तरह के क्वेश्चन मैक्सिमम टाइम पूछे जा सकें। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ को यहाँ पर ध्यान रखना है, जैसा कि आपको मोड का फार्मूला लेना है। अगर हम यहाँ देखेंगे क्वेश्चंस के अंदर यहाँ पर मोड लेकर यहाँ पर शुमारियत यानी कि इस इसे यहाँ पर इस टेबल को आपको सॉल्व करना होगा। यहाँ पर मोड दिया गया है, जैसा कि मैंने शुरुआत के अंदर आपको बताया कि यहाँ पर आपको मोड का फार्मूला लेना होगा। अगर यहाँ पर मीन दिया होगा तो यहाँ पर आप आपका फार्मूला चेंज होगा। तो यहाँ पर आप एक माइंडसेट कर ले कि मोड या फिर मीन, दो में से एक क्वेश्चन आपको यहाँ पर हंड्रेड परसेंट आपको पूछा जाएगा। दो मार्क्स के लिए क्वेश्चन आपको यहाँ पर पूछा जाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक मोड होगा और दूसरा मीन, यानी कि हम इसे वस्तानिया बोलते हैं। अब ये दोनों में, दो फार्मूले में से एक फार्मूले की बुनियाद पर एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपको एग्जाम के अंदर पूछा जाता है, वो भी दो मार्क्स के लिए और हंड्रेड परसेंट फिक्स है। अब यहाँ पर देखिए, सबसे पहले यहाँ पर आपको टेबल देखना है कि यहाँ पर फ्रीक्वेंसी, यहाँ पर कुछ ऐदाद, कुछ डिजिट यहाँ पर आपको दिया गया है। तो इसके अंदर सबसे पहले आपका जो सबसे हाईएस्ट नंबर होगा वो क्या होगा, मॉडल क्लास का डिजिट होगा, यानी कि एफ वन, एफ वन होगा। अगर हम इसे देखेंगे तो यहाँ पर सेवन है, एट है और टू है और यहाँ पर टू है। अब सबसे पहले यहाँ पर आपको सबसे पहले चीज़ आपको ये करना है कि यहाँ पर फ्रीक्वेंसी नंबर को आपको देखना है। इसके अंदर सबसे हाईएस्ट नंबर जो होगा वो क्या होगा, हमारा एफ एन होगा। जैसा कि हम यहाँ पर देखेंगे seven eight two two one है, तो इसमें सबसे हाईएस्ट नंबर हमारा कौन सा है, एट है। तो ये क्या होगा हमारा, एफ एन होगा। अब बाकी के हम नंबर्स को क्या करना है, प्रीसेंडिंग और असेंडिंग मॉडल के अंदर हम रख सकते हैं। अब एफ वन हो गया तो उसके बाद में हमारे पास यहाँ पर अगर उसके नीचे देखेंगे तो यहाँ पर टू होगा। अब यहाँ एफ वन होगा तो यहाँ से क्या होगा, ये F two, F three, F four होगा।
अब यहाँ पर इसके ऊपर अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर एफ ज़ीरो होगा। अगर इसके ऊपर अगर हम जाएंगे तो वहाँ पर माइनस हमारा शुरू होगा। लेकिन यहाँ पर सबसे पहले देखिए, एक सब, सबसे पहले कॉन्सेप्ट यहाँ पर आपको जो नंबर यहाँ पर दिए गए हैं, आपको सबसे हाईएस्ट यानी कि सबसे बड़ा नंबर कौन सा है उसे देखना है। अगर इन पूरे नंबर को देखेंगे तो सबसे बड़ा डिजिट कौन सा है हमारा एट है। तो यहाँ से हमारा एफ वन यहाँ से शुरू होता है, तो F one, F two, F three, F four यहाँ से होता है। इसके ऊपर वाला क्या होगा, F zero, F minus one, F minus two इस तरह होगा। अब इसी फार्मूले के मुताबिक हमें यहाँ पर लेना होगा। और दूसरी चीज यहाँ पर हम यहाँ पर अगर देखेंगे तो यहाँ पर अगर इस नंबर में देखेंगे तो यहाँ एक नंबर का हमारा डिस्टेंस हो रहा है, तो वन थ्री है तो यहाँ पर यहाँ थ्री फाइव है, फाइव सेवन है, तो यहाँ पर कितना डिस्टेंस हो रहा है, यहाँ पर टू यहाँ पर टू नंबर्स क्या हो रहा है हमारा डिस्टेंस होगा। तो ये क्या होगा, क्लास का साइज होगा, यानी कि हाइट में आ जाएगा। ये क्या होगा हमारा क्लास का साइज होगा। और इसके अंदर अब सबसे पहले अगर हम दूसरा नंबर अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हमारा नंबर क्या है, यहाँ पर एट है। अब यहाँ पर लेंथ हमें देखना है, लेंथ किस तरह निकालेंगे, जो सबसे हाईएस्ट नंबर होता है इसके क्लास इंटरवल के अंदर हमें देखना है कि यहाँ पर ये जो नंबर होता है हमारा क्या होगा, लेंथ होगा। अब यहाँ पर देखिए फार्मूले के मुताबिक लेंगे, सबसे पहले हम यहाँ पर आंसर्स को डालेंगे किस तरह यहाँ पर हमें सॉल्व करना है। तो चलिए स्टूडेंट्स यहाँ पर हम इसे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए हमारा फ्रीक्वेंसी एफ वन मॉडल क्या होगा हमें देखेंगे, मॉडल क्लास का डिजिट हमें यहाँ पर बोल सकते हैं। इसे किस तरह लिखेंगे, frequency of modal class F one. तो एफ वन क्या होगा हमारे पास, एट होगा। फिर चलिए स्टूडेंट्स हम एम जीरो कैसे लिखते हैं, प्रीसेंडिंग मॉडल में हमें इसे रखना है, frequency of preceding modal modal class, ये क्या होगा हमारे पास, एफ जीरो प्रीसेंडिंग मॉडल में होगा। तो यहाँ पर देखिए एफ वन यहाँ पर क्या होगा, एफ जीरो यहाँ पर ऊपर है, तो एफ जीरो क्या होगा हमारे पास, सेवन होगा। अब चलिए स्टूडेंट्स आगे देखिए, सी सेंडिंग में रखेंगे, प्री सेंडिंग में ले लेंगे, सी सेंडिंग में लेंगे, सी सेंडिंग मॉडल क्लास, ये क्या होगा, एफ टू होगा। कितना है हमारे पास, टू होगा। अब यहाँ पर क्लास का साइज देखिए, यानी कि क्लास का साइज हाइट यहाँ पर होगा। यहाँ पर डिस्टेंस देखना है, ये जो नंबर जो नंबर्स दिए गए हैं इसमें डिस्टेंस कितना हो रहा है, वन माइनस यहाँ पर थ्री है, थ्री फाइव हो रहा है, तो यहाँ पर टू टू नंबर डिस्टेंस हो रहा है। जितना भी डिस्टेंस होगा, अब देखिए पूरे नंबर्स में देखिए यहाँ पर एक ही डिस्टेंस है, तो यहाँ पर कितना डिस्टेंस है, टू का डिस्टेंस है, तो यहाँ पर टू लगाएंगे। और यहाँ पर लिमिट्स क्या है हमारे पास, इसके अंदर देखना है कि एफ वन जो सबसे बड़ा डिजिट का नंबर होता है इसके अपोजिशन नंबर क्या है, हमें वो देखना है। अभी फर, अभी फर्ज कीजिए यहाँ पर जितने डिजिट दिए गए हैं, अगर यहाँ हमारे पास नाइन होगा, फर्ज कीजिए नाइन यहाँ पर है, तो ये वाला हमारा क्या होगा, लोअर लिमिट नंबर होगा यहाँ पर। तो यहाँ पर हमारा एफ वन कितना है, एट है, तो इसके अपोजिशन में यहाँ पर देखेंगे हमारा नंबर कितना होगा, थ्री होगा। तो यहाँ पर लिमिट कितनी है इसकी, थ्री है। अब यहाँ पर देखिए मोड कहा गया है, अगर हम इस क्वेश्चन के अंदर देखेंगे तो मोड यहाँ पर आपको कहा गया है, तो यहाँ पर क्या करना है, आपको मोड का फार्मूला लेना है। तो यहाँ पर आपका मोड का फार्मूला क्या होगा, जैसा कि मैंने शुरू में बताया कि आपको सबसे पहले ये फार्मूले कंपलसरी आपके जहन में होना चाहिए ताकि आपको मुकम्मल हल करने के लिए बहुत आसानी होगी। अगर आपको ये फार्मूला अगर याद नहीं है तो आप जितना भी परफेक्ट समझ लें आपको हल करने के लिए बहुत प्रॉब्लम हो सकता है। तो इसलिए सबसे पहले आप इस फार्मूले को कंपलसरी ऐसे अच्छी तरह अपने जहन में बैठाना है। Two F one minus F zero minus F two into height. अब यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स इसे किस तरह हल करना है, जैसा कि लेंथ है, लेंथ नंबर हमारा कितना है, लेंथ अगर देखेंगे तो लेंथ थ्री है और एफ वन कितना है हमारे पास, एफ वन एट है, एफ जीरो कितना है हमारे पास, सेवन है, और फिर इसके बाद टू का तो फार्मूला में दिया है, एफ वन है और एफ जीरो और एफ टू यहाँ पर हमारा दिया गया है। तो आइए यहाँ पर से मैं सॉल्व करते हैं। लेंथ कितना है हमारे पास, थ्री है, प्लस एफ वन कितना है हमारे पास, एट है, और एफ जीरो कितना है, सेवन है। ये टू का टू हो गया। एफ वन कितना है हमारे पास, एफ वन एट है, माइनस का माइनस एफ जीरो कितना है, सेवन है, और एफ टू कितना है, टू है। ये आपका ब्रैकेट कंप्लीट इंटू हाइट है, हाइट कितना दिया गया है, टू दिया गया है, थ्री का थ्री। यहाँ पर आपको क्या करना है, एट में से सेवन निकालना है, ये टू का टू, और टू एट से कितना हो रहा है हमारे पास, सिक्सटीन हो रहा है, माइनस सेवन माइनस टू, ये इंटू टू का two, three plus two, sixteen में सेवन निकाले हम, और यहाँ पर सिक्सटीन में हम यहाँ पर क्या करना है, सेवन निकालना है, सेवन निकालने पर नाइन बच गया, नाइन में टू निकाले तो कितना होगा, यहाँ पर सेवन आपका आंसर आ जाएगा। अभी हम यहाँ पर क्या करना है, इसे इंटू टू होगा, थ्री का थ्री प्लस इसे हम क्या करेंगे, <clears throat> इसे हम टू, टू डिवाइड बाय से, इसे क्या करना है, इसे में टू इंटू टू कितनी है, इसे मल्टीप्लिकेशन करो, फोर का फोर होगा, ये सेवन का सेवन होगा। अभी इसे हम इसे क्या करना है, डिवीजन करना है। इसे डिवीजन करेंगे तो कितने से कट होगा, जीरो पॉइंट टू एट से होगा। जैसा कि हमें डिवीजन करना है, जैसा कि हम पिछली जमात के अंदर, पिछली क्लास के अंदर पढ़ चुके हैं कि डिवीजन किस तरह किया जाता है। तो यहाँ पर आइए three plus three point zero point two eight, अभी थ्री में यहाँ पर पॉइंट में दिया गया है तो थ्री में जीरो को ऐड करो तो यहाँ पर थ्री ही होगा, पॉइंट का पॉइंट टू एट होगा। ये आपका आंसर आ जाएगा थ्री पॉइंट टू एट होगा, यानी आपका मोड क्या है, थ्री पॉइंट टू एट है। तो चलिए स्टूडेंट्स अब क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ बढ़ते हैं। ये भी बिल्कुल उसी तरह क्वेश्चन है जो हमने क्वेश्चन नंबर एक को सॉल्व किया, जो मोड की मोड फार्मूला लेकर यहाँ पर करना है। Calculate the mode mode for the following frequency distribution table. देखिए इस क्वेश्चन को अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर एक क्वेश्चन अप्रैल 2019 के क्वेश्चन पर में पूछा गया है। तो आइए स्टूडेंट्स यहाँ पर क्वेश्चन के अंदर टेबल में दिया गया है, आपको क्वेश्चन के साथ भी इस तरह क्वेश्चन के साथ ही इस तरह का एक टेबल दिया जाता है। अगर इन यहाँ पर सबसे पहले हम एफ वन को निकालेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले फ्रीक्वेंसी नंबर को देखना है, तो इसके अंदर सबसे हाईएस्ट नंबर कौन सा है हमारा, सेवन है। अगर सेवन है तो ये क्या होगा हमारा, एफ वन होगा। अब इसी तरह यहाँ पर ये F two, F three, F four ऐसा जाएंगे और ये ऊपर कैसे जाएंगे, एफ जीरो, यहाँ पर माइनस वन माइनस टू इस तरह यहाँ पर जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स, अब यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर लेंथ देखना है। तो लेंथ देखने के लिए यहाँ पर सबसे पहले आपको ये देखना है कि यहाँ पर सबसे हाईएस्ट नंबर कौन सा है। तो यहाँ पर हाईएस्ट नंबर सेवन है तो इसके अपोजिशन में आना है। तो यहाँ पर पहला वाला नंबर ये क्या होगा आपका, लेंथ होगा, यानी कि लेंथ कितना है आपके पास, फोर्टी दिया गया है। अभी हाइट कैसा निकालेंगे, तो हाइट के लिए इस टेबल में आना है, यहाँ पर इस कॉलम में आना है। यहाँ पर जितने भी नंबर दिए हैं ten, twenty five, twenty five, forty, forty, fifty five, तो यहाँ पर डिस्टेंस कितना हो रहा है आपको यहाँ पर देखना है। तो स्टूडेंट्स अगर इस नंबर को देखेंगे तो यहाँ पर डिस्टेंस फिफ्टीन नंबर्स का डिस्टेंस हो रहा है। टेन के बाद अगर फिफ्टीन अगर हमें ऐड करते हैं तो ट्वेंटी फाइव आ जाता है, ट्वेंटी फाइव में अगर हम फिफ्टीन ऐड करते हैं तो फोर्टी आ जाता है, फोर्टी में अगर हम फिफ्टीन ऐड करते हैं तो फिफ्टी फाइव आता है। तो यहाँ पर पूरे सब तमाम डिजिट का यहाँ पर डिस्टेंस कितना है हमारे पास, यहाँ पर अगर देखेंगे तो फिफ्टीन है। तो यहाँ पर सबसे पहले लेंथ कितना होगा हमारे पास, लेंथ यहाँ पर फोर्टी होगा। यहाँ पर कितना हमारे पास लेंथ फोर्टी है। और एफ वन कितना है हमारे पास, यहाँ पर एफ वन अगर हम देखेंगे तो एफ वन हमारे पास सेवन है। और यहाँ पर एफ जीरो क्या होगा हमारे पास, frequency of a preceding modal class, F zero कितना है हमारे पास यहाँ पर थ्री होगा। कितना होगा हमारे पास, थ्री होगा। और सीसेंडिंग मॉडल क्लास अगर देखेंगे तो एफ टू कितना है हमारे पास, सिक्स है। और हाइट कितनी है हमारे पास यहाँ पर, इसका डिस्टेंस कितना है, फिफ्टीन है। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन को देखेंगे तो मालूम होगा। तो यहाँ पर मोड पूछा गया, तो हमारा फार्मूला क्या होगा यहाँ पर, मोड का होगा। तो मोड का फार्मूला क्या होगा हमारे पास, अगर मोड का फार्मूला यहाँ पर हमारे क्या है, length is equal to length plus F one minus F zero divide by two F one minus F zero minus F two bracket complete into height. तो यहाँ पर लेंथ कितना है हमारे पास, लेंथ 40 दिया गया है। लेंथ यहाँ पर कितना है हमारे पास, 40 दिया गया है। एफ वन कितना है हमारे पास, एफ वन सेवन है। एफ ज़ीरो कितना है हमारे पास, एफ ज़ीरो थ्री दिया गया है। ये टू का टू। एफ वन क्या है हमारे पास, एफ वन को अगर देखेंगे तो एफ वन हमारे पास यहाँ पर इसे कैलकुलेशन करेंगे तो मालूम होता है कि एफ वन हमारे पास सेवन दिया गया है। कितना है, सेवन है, ये माइनस का माइनस। फिर इसके बाद में यहाँ पर देखिए एफ ज़ीरो कितना है हमारे पास, एफ ज़ीरो कितना यहाँ पर देखेंगे तो एफ ये होगा हमारे पास सिक्स होगा। यहाँ एफ, एफ टू कितना है हमारे पास, एफ ज़ीरो हमारे पास कहाँ है, यहाँ पर थ्री दिया गया है। और फिर इसके बाद में एफ टू कितना है हमारे पास, एफ टू सिक्स दिया गया है। इंटू हाइट कितनी है हमारे पास, हाइट फिफ्टीन है। ये फोर्टी का फोर्टी आ गया, प्लस सेवन में हमको क्या करना है, थ्री निकालना है, तो ये फोर होगा। तो ये टू सेवन से कितना हो रहा है हमारे पास, फोर्टीन हो रहा है। कितना हो रहा है हमारे पास, फोर्टीन हो रहा है। ये minus three minus six bracket complete into fifteen, fifteen हो गया। ये फोर्टी का फोर्टी प्लस फोर का फोर, यहाँ पर हमको क्या करना है, सेवन में अगर थ्री निकालेंगे तो कितना आएगा हमारे पास, सेवन इलेवन हो जाएगा। इलेवन में सिक्स हमको यहाँ पर निकालना है, तो टोटल कितना हो जाएगा हमारे पास, फाइव यहाँ पर रिमेन बच जाएगा। यहाँ पर फिफ्टीन का फिफ्टीन। अब यहाँ पर देखते हैं, इसे हल करेंगे। Forty plus four divide by five into fifteen, forty plus four into fifteen को मल्टीप्लिकेशन करेंगे, ये फाइव का फाइव, फोर्टी प्लस इसे हम मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो कितना आएगा, फिफ्टीन की टेबल अगर फोर तक काउंट करेंगे तो सिक्सटी आ जाएगा। ये फाइव का फाइव, फाइव के टेबल में अगर सिक्सटी आ गए देखें तो यहाँ पर कितना होगा, फाइव को अगर हम कट करेंगे तो यहाँ पर फाइव को अगर ट्वेल्व से अगर हम मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो सिक्सटी कट हो जाएगा। तो यहाँ कितना आएगा, फोर्टी प्लस ट्वेल्व, दोनों को ऐड कर दीजिए। दोनों को ऐड करने पर कितना होगा हमारे पास, दोनों को फोर्टी में फिफ्टी टू हो जाएगा। तो आपका आंसर कितना है, मोड यहाँ पर आपका कितना आ रहा है, मोड फिफ्टी टू आ रहा है। ये आपका आंसर यहाँ पर कितना आ रहा है, मोड फिफ्टी टू यहाँ पर आपका आंसर आ रहा है। जैसा कि यहाँ पर देखिए मैं दो तरह के आपके क्वेश्चंस यहाँ पर बताया मोड को लेते हुए। अगर यहाँ पर आपका मीडियन होगा तो क्वेश्चंस बिल्कुल इसी तरह होगा, यहाँ पर और एक, यहाँ पर और एक टेबुलर कॉलम आएगा और यहाँ पर फार्मूला चेंज करके यहाँ पर हल किया जाएगा। तो आइए, तो चलिए स्टूडेंट अब क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ बढ़ते हैं। बिल्कुल ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर इस क्वेश्चन को अगर हम देखेंगे तो ये क्वेश्चन जून दो हज़ार 2019 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था। कैलकुलेट द मीडियन. अब देखिए यहाँ पर इससे पहले क्वेश्चन जो हल कर रहे थे वहाँ पर मोड का फार्मूला लेकर कर रहे थे, अब यहाँ पर मीडियन पूछा जा रहा है। Calculate the median of the following frequency distribution table. तो यहाँ पर आपको एक टेबल दिया गया है, बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर हम निकालना है। यहाँ पर एक और चीज़ क्या है, आप सोल्यूशन में भी एक टेबल बनाएंगे, जैसे कि क्वेश्चन के अंदर एक टेबल आपको दिया जाता है, बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर क्लास इंटरवल्स नंबर को हम यहाँ पर उतारे हैं और फ्रीक्वेंसी नंबर को भी यहाँ पर हम उतारे हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले इसे हम क्या करेंगे, इस नंबर को ये टोटल कर लेंगे। ये टोटल कितने होते हैं देखेंगे, टू में थ्री मिलाए फाइव है, six eleven eleven fifteen, fifteen five मिलाए तो कितना होगा हमारे पास, ये ट्वेंटी हो गया। तो ये सी एफ यानी कि क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, इसे किस तरह यहाँ पर हम नंबर्स को लगाना है, इस यहाँ पर देखिए, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, एक ही क्वेश्चन मैं आपको इस तरह का बताऊंगा, एक दो क्वेश्चन मैं आपको दे दूंगा, आप क्वेश्चन बड़े आसानी से इसे हल करेंगे। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन के अंदर तो एक टेबुलर कॉलम आपको दिया जाता है, आपको आंसर के अंदर भी एक टेबुलर कॉलम उतारना होगा। आपको सी एफ यानी कि क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी नंबर को किस तरह निकालना है, आप सबसे पहले इस तमाम नंबर्स को यानी कि तमाम दिए गए डिजिट को क्या करना है, टोटल करना है। जब टोटल करेंगे तो ये कितना आ रहा है, ट्वेंटी आ रहा है, तो यहाँ पर हम ट्वेंटी को लगा देंगे। ट्वेंटी में हम यहाँ पर क्या करना है, फाइव को माइनस करना है, फिफ्टीन, और फिफ्टीन में फोर को माइनस करेंगे इलेवन, इलेवन में सिक्स माइनस करेंगे तो फाइव, फाइव में थ्री माइनस करेंगे तो टू आ जाएगा। तो ये नंबर्स हमको यहाँ पर निकाल ले। अब यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स, सबसे पहले यहाँ पर अब यहाँ पर देखेंगे frequency of a median. Last question में हम फ्रीक्वेंसी ऑफ ए मोड ले रहे थे, तो यहाँ पर एफ हमारा फ्रीक्वेंसी नंबर्स क्या होगा, तो यहाँ पर देखेंगे तो ये हमारा फ्रीक्वेंसी नंबर होगा, यानी कि सिक्स जो सबसे हाईएस्ट नंबर होगा। अब लेंथ किस तरह यहाँ पर निकालना है, लेंथ अगर देखेंगे तो यहाँ पर यहाँ पर फ्रीक्वेंसी है तो इसके अपोजिट वाला नंबर ये क्या होगा, हमारा लेंथ होगा। जो सबसे हाईएस्ट एफ वाले के अंदर जो सबसे हाईएस्ट नंबर दिया होता है तो इसके अपोजिट यहाँ पर जो टेबल में अगर देखेंगे तो यहाँ पर हमारा 25 होगा। फिर इसके बाद में आपको सी एफ यानी कि यहाँ पर हम देखेंगे तो एफ वन एफ टू इस तरह होते हैं, ये क्या होंगे, एफ जीरो होंगे। तो यहाँ पर C F F class preceding median class होगा। तो यहाँ पर जैसा कि एफ वन जो नंबर हम यहाँ पर जो सबसे हाईएस्ट नंबर लिए, तो इसके ऊपर वाला नंबर जो एफ जीरो होता है, आपको एफ जीरो लेना नहीं होगा, इसके अपोजिट वाला नंबर यानी कि फाइव आपको लेना होगा। तो यहाँ पर आपको क्या लेना होगा, फाइव लेना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर एफ नंबर के फ्रीक्वेंसी नंबर कैसा लिए, जो सबसे हाईएस्ट नंबर होता है उसे हम फ्रीक्वेंसी लेते हैं और उसका अपोजिट नंबर क्या होगा हमारा, ये, ये लेंथ होगा, लेंथ होगा। और फिर इसके बाद में यहाँ पर एफ जीरो के अपोजिशन नंबर को यहाँ पर हम सी एफ में लेना है। तो एन डिवाइड बाई टू तो हमको यहाँ पर फार्मूले के अंदर आ जाता है। तो सबसे पहले मीडियन का हमारा फार्मूला क्या होगा, यहाँ पर देखिए सबसे पहले मीडियन का हम फार्मूला डालेंगे।
आपको यहाँ पर मीडियन का फार्मूला डालना है सबसे पहले। Length plus N divide by two minus C F minus C F divided by F into height. ठीक है, ये भी फार्मूला आपको याद रखना होगा। देखिए स्टूडेंट्स, मीडियन और मोड दो तरह के फार्मूले होते हैं, दोनों में से एक क्वेश्चन आपको 100% आपको क्वेश्चन एग्जाम के अंदर पूछा जाएगा। ये तो तमाम से नंबर्स को हमें ऐड के 20 होगा, तो यहाँ पर हम 20 लगाएंगे, डिवाइड बाय टू, टू टेन ज़ा टेन is equal to ten, यानी कि एन डिवाइड बाय टू क्या है आपके पास, टेन है। अब यहाँ पर एफ क्या होगा हमारा, सिक्स होगा, और लेंथ क्या है हमारे पास, लेंथ हमारे पास ट्वेंटी फाइव है, यानी कि लिमिट ऑफ ए मीडियन क्या है हमारे पास, ट्वेंटी फाइव है, और प्रीसेंडिंग मीडियंस क्या है हमारे पास, फाइव। अब यहाँ पर इस फार्मूले की मदद से इसे हम यहाँ पर हल करेंगे। तो यहाँ पर आपको देखना है कि लेंथ कितना है, twenty five plus N divide by two कितना है हमारे पास, टेन, सी एफ फाइव होगा, तो ये एफ कितना है, सिक्स का सिक्स, हाइट क्या है आपके पास, फाइव है, twenty five plus ten minus five is equal to five divide by six into five, twenty five plus five into five divide by six, twenty five plus five five कितना होगा, twenty five divide by six. अब सिक्स को ट्वेंटी फाइव से हम यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो ये कितना होगा, फोर होगा, यहाँ पर पॉइंट आएगा माइनस सिक्सटीन, ठीक है, twenty five plus four point sixteen होगा। अब, अब यहाँ पर क्या करना है, आपको फोर में ट्वेंटी फाइव ऐड कर लेना है, ट्वेंटी नाइन पॉइंट ये सिक्सटीन का, अब इसे ऐड कर ले ट्वेंटी नाइन होगा, ये सिक्सटीन का सिक्सटीन, ये आपका आंसर, यानी कि मीडियन कितना है आपके पास, ट्वेंटी नाइन पॉइंट सिक्सटीन, ये आपका आंसर यहाँ पर आ जाएगा। तो चलिए स्टूडेंट, अब यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ बढ़ते हैं। Draw a less than type of ogee. तो यहाँ देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर अब ओजियो पूछा जा रहा है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर सबसे पहले एक चीज़ को आप यहाँ पर आप माइंडसेट कर लीजिए, ये आपके एग्जाम के अंदर तीन मार्क्स के लिए हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन फिक्स रहता है। ये क्वेश्चन तीन मार्क्स के लिए आपके एग्जाम के अंदर हंड्रेड परसेंट पूछा ही जाएगा। जितने भी अगर हम क्वेश्चन पेपर अगर निकाल के देखेंगे तो ओजियो का एक क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा। जैसा कि इससे पहले हम देख रहे थे मोड और मीडियन को हम वहाँ पर देख रहे थे, और मोड और मीडियन में दो में से एक क्वेश्चन वहाँ पर आपको फिक्स पूछा जाता है, दो में से एक क्वेश्चन आपको वहाँ पर दो मार्क्स के लिए पूछा जाता है। और ओजियो यहाँ पर मैं एक ही टाइप का आपको क्वेश्चन बताऊंगा और दो और मैं आपको एक और टाइप का क्वेश्चन यहाँ पर दूंगा जिसे आप खुद सॉल्व करके यहाँ पर आप इसका, इसका आंसर निकालेंगे। तो यहाँ पर देखिए ओजियो आपको दिया जाएगा, तो यहाँ पर आपको एक सिंपल सा ग्राफ की मदद से यहाँ पर इसे आप इसे ड्रॉ करेंगे। ये क्वेश्चंस आपको परफेक्ट करना है, हंड्रेड परसेंट ये आपको एग्जाम के अंदर पूछा जाएगा। अगर यहाँ पर हम टेबल्स को देखेंगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक जदोल दिया गया है zero minus three three minus six six minus nine nine minus twelve और यहाँ पर फ्रीक्वेंसी नंबर्स दिए गए हैं। जैसा कि यहाँ पर पिछले मीडियन के अंदर हम जिस तरह यहाँ पर बॉक्स यहाँ पर हम टेबल निकाल रहे थे, उसी तरह यहाँ भी आपको सोल्यूशन यानी कि सॉल्व के अंदर भी आपको एक टेबल यहाँ पर आपको टेबलर कॉलम बनाना है जो आपको ग्राफ बनाने के लिए मददगार हो, होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले देखिए, यहाँ पर आपको तो दिए गए क्लास इंटरवल दिए गए और फ्रीक्वेंसी दी गई और क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी यहाँ पर आप दिया गया है। तो आप सबसे पहले इसे क्या करेंगे, आप इसे कंप्लीटली से ऐड करेंगे, नाइन में थ्री मिलाएंगे तो ट्वेल्व, ट्वेल्व में सिक्सटीन, सिक्सटीन में थ्री, ट्वेंटी, ट्वेंटी में ट्वेंटी, ट्वेंटी में वन मिलाएंगे तो ट्वेंटी वन ये आपका हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ट्वेंटी वन इसे ऐड करेंगे, ट्वेंटी वन में वन निकालेंगे तो ट्वेंटी होगा, ट्वेंटी में थ्री निकालेंगे तो यहाँ पर सत्तर सेवनटीन होगा और सेवनटीन में फाइव निकालेंगे तो ट्वेल्व होगा और ट्वेल्व में अगर हम थ्री निकालेंगे तो यहाँ आपके पास नाइन आ जाएगा। तो अब यहाँ पर आपको क्या करना है, एक टेबल आपको यहाँ पर बनाना है। इस तरह आप यहाँ पर बनाएंगे, आपको इस तरह यहाँ पर बनाना है। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले सी एफ की यहाँ पर ये वाई लाइन है और ये एक्स, जैसा कि हम ग्राफ के अंदर वहाँ पर हम सॉल्व करते हैं बिल्कुल उसी तरह है। तो यहाँ पर सी आई के नंबर्स हम यहाँ पर डालना है। तो देखिए यहाँ, यहाँ पर बहुत से स्टूडेंट्स कन्फ्यूजन करते हैं कि नंबर किस तरह यहाँ पर हमें डालना है, क्या यही नंबर डालना है या फिर किस तरह नंबर डालना है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर हमारे पास कुछ नंबर्स दिए गए हैं, यहाँ पर three six nine twelve fifteen यहाँ पर दिए गए। इसी तरह यहाँ पर देखिए डिस्टेंस कितना हो रहा है हमारे पास, यहाँ पर डिस्टेंस देखेंगे तो थ्री का डिस्टेंस हो रहा है। तो यहाँ पर आपको एक ही डिस्टेंस के अंदर यहाँ पर आपको नंबर्स रखना है, जैसा कि three six nine twelve fifteen eighteen, eighteen तो यहाँ पर नहीं दिया गया है, आप यहाँ पर आगे भी ट्वेंटी वन यहाँ तक भी इसे आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरह का नंबर डालना है, जो इसी यही नंबर को आप यहाँ पर डालना है। अगर आप एक एक का डिस्टेंस रख के भी यहाँ पर अगर फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ डालते हैं तो एक लाइन को अगर हमें देखेंगे तो नाइनटीन होता है। इस तरह के नंबर्स भी हम ऐसा भी डाल सकते हैं, जैसा five ten five ten fifteen twenty इस तरह भी डाल सकते हैं। लेकिन यहाँ पर इस तरह अगर नंबर डालेंगे तो हमें आसानी होगी, जो हमें सॉल्व करने के लिए बहुत मददगार साबित होता है। अब यहाँ पर सी एफ को किस तरह यहाँ पर डालना है, सबसे पहले आपको यहाँ पर देखिए। अब यहाँ पर सी एफ के नंबर है, इसके अंदर सबसे हाईएस्ट नंबर कौन सा है आपको देखना है। अगर यहाँ पर हम हाईएस्ट नंबर देखेंगे तो ट्वेंटी वन आपका सबसे हाईएस्ट नंबर है। अब यहाँ पर ट्वेंटी वन हाईएस्ट नंबर है तो आपको यहाँ पर क्या करना है, ट्वेंटी फोर या फिर ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी एट तक आपको यहाँ पर एक ही डिस्टेंस में लेके जाना है। जैसा कि यहाँ पर आप बॉक्स देख रहे हैं, ये एक ही डिस्टेंस के अंदर ग्राफ के अंदर होते हैं। अब जैसा कि यहाँ पर one two three four five six seven, बहुत से स्टूडेंट क्या करते हैं, अगर हाईएस्ट नंबर है तो वन टू थ्री इस तरह डालते हैं। इस तरह आपको नहीं डालना है। यहाँ पर अगर हम अगर एक ही इक्वल नंबर है, फॉर एग्जांपल 25 है, 25 है तो हम इसे कैसे डालेंगे, 5, 10, 15, 20 और उसके बाद में 25, इस तरह एक ही डिस्टेंस में डालेंगे। जो नंबर आप डालेंगे ये ख्याल रखिए कि जितने भी आप नंबर डाल रहे हैं इसका एक ही डिस्टेंस होना चाहिए। अब यहाँ पर 21 है, अब यहाँ पर हम 20 तक नहीं ले सकते, या फिर हम 24 तक ले सकते हैं, या फिर हम 26 तक ले सकते हैं। तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, दो का टेबल रखेंगे, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty two, twenty four, twenty six, इस तरह यहाँ पर हम नंबर डालेंगे। अब यहाँ पर देखिए इस तरह मत कीजिए कि one two three twenty four twenty one तक बच जाइए, क्योंकि आपको निकालने में बहुत कंफ्यूजन होगा। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले आप ग्राफ का ओजीओ किस तरह बनाते हैं। अब यहाँ पर एक्स एक्सिस आगे सेंटीमीटर देखें तो थ्री यूनिट्स यहाँ पर टू यूनिट्स है, एक एक्स और वाई हमें यहाँ पर दिया गया है। ये नीचे वाली एक्स लाइन क्या है हमारी सी आई होगी और ये वाई वाली लाइन क्या होगी हमारी सी एफ होगी। इस तरह पे ओजीओ बनाना है। अगर हम इसे देखेंगे तो ये आपकी एग्जाम के लिए ये एक ही मार्क्स के लिए होता है, इसे एक ही मार्क्स के लिए दिया था, इसे क्या होता है आपका दो मार्क्स होता है, यानी कि टोटल तीन मार्क्स के लिए क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए होता है। अब यहाँ पर देखिए थ्री है, थ्री का हम सी एफ देखेंगे तो नाइन होगा। ये थ्री को हम यहाँ पर स्ट्रेट लेके जाएंगे, एट के बाद यहाँ एक लाइन को अगर हम काउंट करेंगे तो नाइन होगा, तो यहाँ पर से हम ऐड कर देंगे, कर देंगे एक पॉइंट बनाएंगे। फिर उसके बाद में सिक्स को देखेंगे, सिक्स ट्वेल्व तक गया, यहाँ पर सिक्स जाएंगे तो ट्वेल्व यहाँ है हमारे पास, ट्वेल्व को ऐड कर देंगे। फिर उसके बाद में नाइन है, नाइन सेवनटीन है, तो यहाँ से स्ट्रेट आपको जाना है, सिक्स है यहाँ पर आपका सेवनटीन, यानी कि इस लाइन को आप काउंट करना है जैसा कि ग्राफ में दिया गया है। आपको यहाँ पर थोड़ा क्लियरिटी नहीं दिख रही होंगी शायद। अब यहाँ इस नंबर को, ये सिक्सटीन है, यहाँ पर लाइन दिए गए हैं, यहाँ पर टेन लाइन होते हैं, सिक्स होगा तो यहाँ पर सेवनटीन और एटीन होगा। इस नंबर को कर लिया हम। फिर उसके बाद में ट्वेल्व को देखेंगे तो ट्वेल्व कहाँ तक जा रहा है हमारा, ट्वेंटी तक जा रहा है। ट्वेल्व को यहाँ पर ट्वेंटी तक इसे हम ऐड रख लेंगे, ऐड कर लेंगे। फिर उसके बाद में हमको यहाँ पर क्या करना है, फिफ्टीन दिया गया है, फिफ्टीन कितन कहाँ तक जा रहा है हमारे पास, ट्वेंटी वन तक जा रहा है, यहाँ पर फिफ्टीन है। इस तरह हम नंबर को ऐड करना है। अब इसे चाहे तुम इस तरह भी रख सकते हैं। यहाँ क्या है हमारे पास, थ्री है, थ्री कॉमा नाइन, इस तरह के भी हम सेक्शंस बना सकते हैं। तो यहाँ पर ओजीओ को इस तरह हमें बनाना है। ये तीन मार्क्स के लिए एक क्वेश्चन आपको फिक्स एग्जाम के अंदर पूछा जाएगा। तो देखिए स्टूडेंट्स, मैं आपको दो क्वेश्चंस दिया हूँ यहाँ पर। इस तरह के क्वेश्चंस को आप यहाँ पर हल कर सकते हैं। देखिए जैसा कि मैंने आपको पांच क्वेश्चंस बताए। क्वेश्चन नंबर सिक्स को अगर देखेंगे तो calculate the median of the following frequency distributions table. तो देखिए इस क्वेश्चन को अगर हम देखेंगे तो ये क्वेश्चंस अप्रैल 2020 जून 2021 के अंदर पूछा गया है। तो आपको इसे सॉल्व करना होगा। इसका आंसर क्या आएगा, 8.05 होगा, यानी कि मीडियन का फार्मूला होगा जिसे हम वस्तानिया कहते हैं। यहाँ पर फार्मूला चेंज किया है। मोड का मैं यहाँ पर आपको क्वेश्चन नहीं दिया है क्योंकि मोड का क्वेश्चन बिल्कुल आसान सा है, बिल्कुल हम जितने चाहे क्वेश्चन इसे कर सकते हैं। वैसे भी मीडियन भी बहुत इजी क्वेश्चन है, इसे भी हमसे बहुत आसानी के साथ इसे हमें सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए जिस तरह हम फ्रीक्वेंसी कैसा लेना है और फिर प्री सेंडिंग फ्रीक्वेंसी कैसे ले सकते हैं, उसी सेंडिंग फ्रीक्वेंसी कैसे लेना है और हाइट और लिमिट्स किस तरह लेना है, मैं आपने आपको पिछले क्वेश्चंस के अंदर हम लोग देख रहे थे। तो चलिए स्टूडेंट्स यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन को आप देखना है। क्वेश्चन नंबर सेवन को देखिए बिल्कुल उसी तरह है जैसा कि हमने पिछले क्वेश्चन के अंदर हल किया था। यहाँ पर क्वेश्चन को देखेंगे तो हमें मालूम होता है कि the following table और give production yield per hectare of wheat of hundred farms of a village village. यहाँ पर क्वेश्चंस को देखेंगे तो अगर इस क्वेश्चन को देखेंगे तो ये क्वेश्चंस अप्रैल 2018 और जून 2017 को पूछा गया है। यहाँ पर आपको मैं एक टेबुलर कॉलम दिया हूँ। तो यहाँ पर क्वेश्चन में बताया जा रहा है कि किसी गाँव के 10 खेतों में, यानी कि किसी गाँव के 10 खेतों में फी एकड़ गेहूँ की पैदावार दी गई है। तो यहाँ पर गेहूँ की पैदावार दी गई है, जैसा कि आप यहाँ पर 50, 55 और 55 माइनस सिक्सटीन, यहाँ पर नंबर ऑफ फॉर्म्स कितने हैं, टू हैं, और यहाँ पर एट फॉर्म्स हैं, ट्वेल्व फॉर्म्स हैं, ट्वेंटी फोर फॉर्म्स हैं, थर्टी। अगर इनको पूरे को इक्वल करेंगे तो यहाँ पर टोटल हंड्रेड फॉर्म्स हो जाएँगे। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, इसका एक ओजीओ टेबल कॉलम बनाना है। यहाँ पर आपको इसे ओजीओ में ड्रॉ करना है। तो I hope आप तमाम तलबा को, तमाम स्टूडेंट्स को मुकम्मल मुकम्मल तौर पर समझ में आया होगा। जो भी स्टूडेंट्स को अगर कोई भी डाउट है तो आप अपना क्वेश्चन कमेंट्स में डाल सकते हैं, उनको तमाम स्टूडेंट को आंसर दिया जाएगा। Thank you.